नमस्कार, स्वागत है आपका Anil Computers की फ्री ऑनलाइन क्लासेस में। आज की क्लास में हम सीखेंगे स्विच स्टेटमेंट को, यानी Switch case statement को कैसे यूज़ किया जाता है। जब हमारे किसी प्रोग्राम में बहुत सारी कंडीशन होती है तो हमें वहाँ पर इफ एल्स स्टेटमेंट यूज़ करते हैं और वहाँ हम ज़्यादा इफ एल्स कंडीशन लगाते हैं तो प्रोग्राम बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है, जिसको पढ़ना और समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो वहाँ पर हम Switch case statement का यूज़ कर सकते हैं। स्विच स्टेटमेंट भी इफ स्टेटमेंट की तरह ही होता है, लेकिन इसमें कंडीशन चेक करने की बजाय केस चेक किया जाता है और एक पर्टिकुलर केस आने पर हम जो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करना चाहते हैं उन्हें हम एक केस के अंदर लिखते हैं। Switch case का जनरल सिंटैक्स होता है switch variable name, case value one, फिर केस वैल्यू का जो स्टेटमेंट हमें प्रिंट करना है वो then break, case value two, फिर इसका जो स्टेटमेंट प्रिंट करना है वो देन ब्रेक कर लिया जाता है। यानी जैसे ये केस ट्रू हो जाए तो ये स्टेटमेंट प्रिंट हो जाए, उसके बाद हमारा जो प्रोग्राम है वो वहीं पर ब्रेक हो जाए या वहीं पर टर्मिनेट हो जाए, इसलिए यूज़ किया जाता है। और अगर ये दोनों केस की वैल्यू ही फॉल्स हो जाती है तो डिफ़ॉल्ट में हमें क्या स्टेटमेंट प्रिंट करना है वो हम डिफ़ॉल्ट कीवर्ड के साथ में लिखते हैं। डिफ़ॉल्ट और ब्रेक कीवर्ड दोनों स्मॉल केस में लिखे जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आता है कि Switch case कैसे काम करता है। तो Switch case भी इफ, इफ एल्स और एल्स इफ की तरह ही काम करता है। जैसे सबसे पहले इफ की कंडीशन चेक होती है, अगर वो फॉल्स हो जाती है तो एल्स इफ की, उसके बाद नेक्स्ट एल्स इफ की कंडीशन चेक की जाती है और अगर कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं होती है तो लास्ट में एल्स स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाता है। स्विच के पैरेंथेसिस में जो वेरिएबल होता है वो एक एक करके सभी केस की वैल्यू के साथ कंपेयर किया जाता है। जिस केस की वैल्यू स्विच की वैल्यू के बराबर होती है उस केस को ट्रू मान लिया जाता है और उसके अंदर के सभी केस एग्जीक्यूट हो जाते हैं। और अगर स्विच की वैल्यू किसी केस की वैल्यू के बराबर नहीं होती तो लास्ट में जो डिफ़ॉल्ट केस होता है उसके अंदर जो स्टेटमेंट लिखा हुआ होता है वो स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाता है। फिर आता है Switch case में ब्रेक कीवर्ड का क्या यूज होता है। If else if else statement का यूज करते हुए ये होता है कि जैसे ही इफ या किसी एल्स इफ की कंडीशन ट्रू होती है तो उसके बाद वाले एल्स इफ या एल्स की कंडीशन चेक नहीं होती है और ना ही उनके स्टेटमेंट्स रन होते हैं। लेकिन Switch case में ऐसा नहीं होता। जब किसी केस की वैल्यू स्विच की वैल्यू के बराबर हो जाती है तो उस केस की स्टेटमेंट तो रन होते ही हैं, लेकिन उसके बाद वाले सभी केस के स्टेटमेंट्स भी रन हो जाते हैं। यानी जैसे ही कोई केस ट्रू होता है तो उसके बाद वाले सभी केस बिना स्विच की वैल्यू को कंपेयर किए ऑटोमेटिकली ट्रू हो जाते हैं और उनके स्टेटमेंट्स भी रन हो जाते हैं। इसलिए हर केस के स्टेटमेंट के बाद ब्रेक कीवर्ड का यूज किया जाता है। फिर हम देखें switch case example without break use. अगर हम ब्रेक का यूज नहीं करते हैं और फिर इसका एग्जाम्पल बनाए तो हमने दोनों हेडर फाइल यूज किया, void main character C, enter the alphabet और सी को स्कैन करा दिया।
स्विच में हमने सी लिखा है क्योंकि हमें कैरेक्टर चेक कराना है। फिर केस वन में हमने यहाँ पर ए स्मॉल लिखा है, एक केस में हमने ए कैपिटल लिखा और केस को कॉलन से टर्मिनेट किया जाता है। अब ये दोनों केस अगर ट्रू हो तो हमें क्या आंसर प्रिंट चाहिए, print vowel. Next case E लिया, यानी हमें वॉवेल्स प्रिंट करने हैं ए ई आई ओ यू, तो हमने ए के लिए अलग से केसेस बनाए, ई के लिए बनाए, फिर प्रिंट किया, आई के लिए केस बनाए, स्मॉल और कैपिटल दोनों बनाया, ओ के लिए बनाया, फिर यू, और डिफॉल्ट में हमने कर दिया नॉट वॉवेल और गेट सी एच कर दिया। तो इसका आउटपुट आएगा एंटर द अल्फाबेट ए, और ए का तो आंसर आया ये वॉवेल, और बाकी सारे केसेस का आंसर भी आया वॉवेल, और नॉट वॉवेल का आंसर भी आ गया, क्योंकि हमने यहाँ पर ब्रेक कीवर्ड को यूज नहीं किया है। ब्रेक कीवर्ड को अगर यूज नहीं करते हैं तो जैसे हमारा फर्स्ट केस ट्रू हुआ तो उसके बाद बाकी सारे केसेस ऑटोमेटिकली रन हो जाते हैं, यानी वो चेक नहीं होते हैं और ऑटोमेटिकली रन हो जाते हैं। फिर देखिए switch case example with break keyword, तो हमने यहाँ पर एक केस बनाया, प्रिंट वॉवेल किया और यहाँ से ब्रेक कर दिया, यानी अगर ये केस ट्रू हो जाता है तो हमें यहीं पर हमारा जो प्रोग्राम है वो ब्रेक हो जाएगा या टर्मिनेट हो जाएगा, सिर्फ इतना ही आंसर मिलेगा। फिर ई का बनाया है, उसके बाद ब्रेक किया, केस आई के लिए बनाया, फिर ब्रेक कर दिया। तो ऐसे हमने सारे केसेस को ब्रेक किया हुआ है, और अगर ये सारे केस फॉल्स हो जाते हैं तो डिफॉल्ट में हमें नॉट वॉवेल प्रिंट करेगा। तो जैसे इसका आउटपुट देखें तो एंटर द अल्फाबेट ए, यानी वो हमारा क्या है, वॉवेल है, वो आपको आंसर रिटर्न कर देगा। Okay, thank you.